नमस्कार साथियों, आज का जो हमारा विषय है वो गवर्नमेंट भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही INSURANCE SCHEME के रिगार्डिंग है। कई सारी स्कीम भारत सरकार द्वारा चलाई जाती हैं जिनका प्रीमियम नाम मात्र का है। ऐसी ही कुछ स्कीम के बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे PMSBY प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। इस बीमा के अंदर एक, एक तरह का एक्सीडेंटल INSURANCE SCHEME है जिसमें जिसकी प्रीमियम मात्र बीस रुपये प्रति वर्ष है। तो ये स्कीम के लिए हर कस्टमर एलिजिबल है, चाहे आप किसान हो या फिर बिजनेसमैन हो या एम्प्लॉय हो, कुछ भी हो, उसके लिए कोई क्राइटेरिया डिसाइड नहीं किया गया है। हर इंडियन सिटीजन के लिए ये स्कीम अलाउड है। इसकी प्रीमियम मात्र बीस रुपये पर एनम है। इसके अंदर दो लाख का कवर मिलता है एक्सीडेंटल डेथ में। ये ध्यान रखिएगा, ये केवल एक्सीडेंटल डेथ के केस में ही है। तो ये इसके लिए केवल आपका एक सेविंग खाता होना चाहिए जिसमें से इसका अमाउंट हर ईयर कटता रहेगा। तो आप किसी भी बैंक में जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के लिए क्लेम के लिए थोड़ा सा बता देता हूँ। अगर मान लीजिए कोई दुर्घटनावश एक्सीडेंट में डेथ हो जाए, मृत्यु हो जाए, तो इसका क्लेम कैसा करना है। तो इसके क्लेम के लिए जो मेन डॉक्यूमेंट लगते हैं वो एक है एफआईआर रिपोर्ट, इसके अलावा पोस्टमार्टम रिपोर्ट और केवाईसी नॉमिनी का और पासबुक के कुछ प्रिंट पेजेस के। तो ये इसके डॉक्यूमेंट हैं। इसमें एक और क्लॉज बनाया गया है, एक तो डेथ का जिसमें दो लाख का मिलता है क्लेम, और अगर मान लीजिए आपका एक्सीडेंट हो गया और आपकी 50% बॉडी डिसेबल हो गई, तो उसके रिगार्डिंग आपको एक लाख रुपए का क्लेम मिलता है। इसके लिए डॉक्यूमेंट में केवल आपको एक एमबीबीएस डॉक्टर का एक सर्टिफिकेट लगेगा जिसमें लिखा हो कि आपकी 50% बॉडी डिसेबल्ड हो गई है, तो आप एक लाख रुपए तक का ये चीज़ उठा सकते हैं। इसके अलावा जो सेकंड स्कीम है वो है प्रधानमंत्री PMJJBY। तो इस स्कीम के अंतर्गत जो डेथ INSURANCE है, आपका किसी भी कारणवश अगर आपकी डेथ होती है तो उनके लिए ये, ये भी हर सिटीजन के लिए। तो लेकिन इसमें क्राइटेरिया थोड़े कम है। इसमें जो एज क्राइटेरिया रखा गया है वो 18 से 50 वर्ष तक के लोगों के लिए, और जबकि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा में जो क्राइटेरिया था वो 18 से 70 वर्ष तक के लोगों के लिए था। इसकी premium PMJJBY की प्रीमियम चार सौ छत्तीस रुपये पर एनम है। तो एक इसमें बस यही है, उससे डिफरेंस ये है वो केवल एक्सीडेंटल INSURANCE था, इसके इसलिए उसका प्रीमियम बहुत कम है, बीस रुपये पर एनम है। और ये डेथ INSURANCE है, किसी भी तरीके से आपकी डेथ होती है तो आपको इसमें दो लाख रुपए का सहयोग राशि प्राप्त होती है भारत सरकार द्वारा। तो अमाउंट इसका याद रखिए चार सौ छत्तीस रुपये लेकिन एक चीज़ इसमें है जो जे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा से अलग है, वो इसका लॉक इन पीरियड। इसमें लॉक इन पीरियड तीस दिन का होता है। मान लीजिए आज एक मई है, मैंने INSURANCE कराया, तो अगर एक मई से लेकर तीस मई के बीच मेरी मृत्यु हो जाती है तो मैं ये CLAIM नहीं करूँगा इसके लिए। लेकिन जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा था, वहाँ अगर आपने बीस रुपये का आज कराया और कल ही एक्सीडेंट में मृत्यु हो जाती है तो आप वो CLAIM कर सकते हैं। इसमें CLAIM के टाइम जो डॉक्यूमेंट लगते हैं, एक होता है दावा फॉर्म जो कि बैंक आपको प्रोवाइड कराता है। इसके अलावा केवाईसी डॉक्यूमेंट जो कि नॉमिनी है उनके, और पासबुक प्रिंट, पासबुक की एक फ़ोटोकॉपी कस्टमर की और जो नॉमिनी है उनकी। तो ये दो स्कीम भारत सरकार द्वारा चलाई जाती हैं, काफ़ी अच्छी स्कीम है। इसके अलावा एक आपने प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत सुना होगा, एक अकाउंट खोलते हैं, नो फ्रिल अकाउंट कहा जाता था जिनको पहले। इसमें ये अकाउंट उन लोगों के लिए होते हैं जो बिल्कुल जिनको फाइनेंशियल इंक्लूजन या मतलब बिल्कुल पता ही नहीं है बैंक के बारे में, उनके लिए खोले जाते हैं। जीरो बैलेंस पे ये अकाउंट खुलते हैं और इसमें ट्रांजैक्शन पचास हज़ार तक ही होता है। पचास हज़ार से ऊपर अगर आपने डिपॉजिट लिया तो वो PMJJBY से अलग हो जाएगा। इसमें एक INSURANCE SCHEME ये है, इनके साथ जो रुपे डेबिट कार्ड मिलता है उस पर भी INSURANCE रहता है, रुपे डेबिट कार्ड PMJJBY खाते का। तो अगर आपके पास वो अकाउंट है और वो यूज़ करते हैं डेबिट कार्ड, तो उस पर एक लाख रुपए तक का बीमा उस पर भी मिलता है। तो ये तीन बेसिक स्कीम है। इसमें से PMJJBY आप हर किसी के लिए नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा और PMJJBY ये दो स्कीम जो हैं वो हर इंडियन सिटीजन के लिए। आप इनके बारे में कोई और डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। Thank you.